कि असलामलेकुम आज इस वीडियो में हम लेक्चर 16 को कंटिनू करेंगे और जो आज का लेक्चर है वो काफी डेटेल्ड होने वाला है तो में भी पॉसिबल के इसको हम दो पार्ट केंदे स्प्रिट कर दें तो आज का जो सवाल है वो यहां ते शुरू हो रहा है कोश्चन स लेकर और यहां पर खतम हो रहा है पार्ट के तक तो हम कोशिच करेंगे कि इसको एक ही वीडियो के अंदर कर सकें अगर पॉसिबल हुआ तो हम इसको कवर कर लेंगे वरना इसको दो पार्ट केंदे स्पेट कर लेंगे सवाल के अंदर लिखा वाया है और पीरड़ आप 60 ड यहां पर आप ग्रूप भी लागा सकते हैं तो यहां पर हम दोनों काम एक साथ कर रहे होंगे ताके पेपर के अंदर इस तरह कर कोई वैलियू आ जाए और आगे लिखा वाओ सिंपल वैरेंस निकालना है खुछ और निकालना है तो हमने उसको अंग्रूप डील करना है ग्रूप की तरह भी डील कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो सवाल है उसके अंदर पार्टी में लिखा हुआ है मेगा टीम स्टैम एंड लीफ डिस्पले विज एट लीस्ट फाइव स्टैम फॉर दोस डेटा ठीक है शो डैट लीफ सौर्ट इन और इंक मैं स्टैम इन लीफ के लिए जगा बना लेता हूं और इसको मैं यहां पर प्लेस कर देता हूं ताकि जो चीज़ होगी इसको फॉरन से कैंसल आउट भी करते रहेंगे तो बिल्कुल असान से तरीके से अप्लाय करना है और इसको सॉल्ट करना शुरू करना है तो सबसे पह पर थे वह कितने हैं तो मैं दरा पर निकाल लेता हूं और इसको फॉर्स टमबर यहां पर सिक्स है सेविन है और एड़ भी है छिक से लिख लेता हूं शिक सेविन एट नाइन भी दिख गया हुझे और टैन वैल्यू और और कोई नमबर नहीं कि तरी डिजिट कोई वैल्य होता तो 678 तो स्टैम में क्या करता हूं स्टैम में में लिख लेता हूं 6 एक लाइन छोड़ेता हूं 7 8 और 9 ताकि थोड़ा सा काम सास उत्रहता हो जाए ठीक है तो हमें करना क्या है अब सिंपल यह करना है अब आपको सिक्स वाले स्टैम के अंदर जो टू डिजिट नमब है अब आपको उसको फाइंड करना उसको लिखना है असेंडिंग और के अंदर तो मैं किस तरीके से करूंगा तो जिस तरीके से मैं करूंगा आपने उसी तरीके से परफॉर्म करना है यहां पर देखें आप तो 60 है तो 60 के सेकंड नमबर डिएक पर क्या है जीरो है ठीक है कि शिक्स्टी और हमारे पास इसके अंदर नहीं है तो जो वन टाइम है उसको एक ही बार यहां पर 60 का जीरो यहां लिख लिए ठीक है तो 60 हो गया तो इसको हमने अच्छे से कट कर लेका है तो पहले इसको साइट कर लेते हैं ताकि उसको एकी बरतबा ऑपन करेंगे अब देखें 60 के बाद बन आता है दीरों के बाद बन आता है तब 61 है इस सीरीज के अंदर मैं इसको दरा देख लूँ ठीक से यहां पर मुझे इस सीरीज के अंदर नहीं मिला आप बारी है 62 की तो 62 देखते हैं इस सीक्वेंस के अंदर यहां पर 62 भी प्रेजेंट नहीं है ठीक है मैंने बन बाइब वन इसको देखना है अब बार या गई 63 तो मिझे 63 दिग गया है शुरू मैं तो मैंने एक कट यहां लगाया अब आस 63 को ढूंड़ना है वर्टिकल यह आप चाहिए तो देख सकते हैं ठीक है 63 को तो 63 भी वन टाइम्स हैं तो हम यहां पर लिख लेता है 63 के बराबर में बन था कि हम इसको एक ही बारी में प्लॉट करते वह चले जाएंगे अब बारी आते है 64 की जो कि इसके बराबर में मिल गया मुझे से 64 हम में फाइंड करना है तो 64 को फाइंड करते है है 64 एक मरतबा यहां पर हो गया है 64 थोड़ा सा काम बसी लैंदी है इसको इस तरीके से सॉर्ट करना है हमने तो 64 भी मेरे पास वन टाइम थे तो मैंने वहां पर वन टाइम लिख दिया है मैंने ठीक है मैं इसको थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ ताके और अच्छी से क् तो 65 मुझे यहां पर कहीं नहीं दिख रहा ठीक है तो 65 के बाद आता है 66 66 को हम फाइंड कर लेते हैं पहले तो आप चाहें तो साथ साथ इसको कॉपी में भी कर सकते हैं तो जैसे मैंने लिख लिख लिए था पहले से ही अब मैं क्या करूंगा तो 62 के यहां पर सबस्ता 60 60 के बाद सबस्ता 63 में इसके थी कितने टाइम दे मैंने पैंदी से लिख दिया था वन टाइम शिक्ती कितने टाइम यहां पर टाइम ठीक है इसी तरीके सा हमने इस टेमिल लिव का बनाना है अब बारी है सब्सक्राइब की तो इसको जल्दी सबसे पहले है कि 70 मुझूद है या नहीं सिक्वेंस के अंदर में देखता हूं तो यहां पर मुझे 70 कहीं नहीं दिख रहा तो अजबता 71 है ठीक है 71 को काउंट कर लेता है 71 एक मरतबा है फिर 72 दूसरी मरतबा आगे इसको आपने चैन नहीं है मैंने मियाद रखने कि टू म equation Two मरतबा उगया को अर फिर71 नहीं है मीसके 71 आपके पास आ इक हम चाहें तो आप इसको हाथ के हाल फिकिते जाए ठीक है तो 71 कितने मरतबा हुंग है दो तो दो मर्तबा हैं तो आपने वनवन लिख लिए हैं आपर सिंपल ठीक है अब बारी है 72 की तो 72 फाइंड कर लेते हैं आपर जल्दी से 72 तो 72 मुझे यहां पर भी नहीं दिखा 72 एक मर्तबा है और यह 79 है 72 यह रहा ठीक है तो जो 72 है वो कितने टाइम ले टू टाइम ले तो इसको मैं यहां पर लिख लेता हूं 72 का टू और तू इस तरफ आगया ठीक है अब बारी है 73 की तो 73 मुझे यहां दिख गया है एक मर्तबा फिर कहां है 73 तो 73 और कहीं नहीं है तो इसको अभी मैं सिंपल एक मर्तबा लिख जाता हूं यहां पर अब बारी 74 कि 74 आपको फाइंड करना है तो 74 अगर मैं वर्टिकली देखूं तो वर्टिकली मुझे एक 74 दिख गया वर्टिकली यह दूसरी मर्तबा दिख गया फिर दो मर्तबा हो च तो यहां पर मैं लिख दूँगा 73 एक मर्तबा दिखा और 74 मुझे दो मर्तबा दिख गया तो इस तरीके से लिखा मैंने अब बारी 75 की 75 को करते हैं कि 75 इसके नहीं तो बारी आजाएं दिख गया एक मर्तबा अब बॉर्टिकली देख लेता हूं 76 कि यह कट कर दिया था 76 दूसरी मर्तबा मुझे दिख गया तो 76 मेरे पास यहां पर दो मर्तबा मुझे दिख गया है ठीक है और एक यहां पर भी है जो कि नीचे ही है ठीक है तो 76 किते मर्तबा है तीन मर्तबा है तो इसको भी मैं 66 और यह 16 मर्तबा था तो मैंने इस तरह लिख लिए अब बारी है 77 की तो 77 find करना है 77 77 एक मर्तबा यहां दिख गया मुझे अब मैं वर्टिकली चेक कर रहा है तो 77 बस एक बार था तो मैं यहां पर 7 लिख दूँगा तो इसी तरीके से हमने काम करना है यह वाला ठीक है तो 77 होगा आप 78 की बारी है तो 78 आपको find करना है तो 78 एक मर्तबा हो गया यह है मैं बहुर्ट लिए चल रहा हूं सेकेंड थर्ड 78 यह फोर मतबके 78 कितना टाइम्स है आठ टाइम्स है और बाकी एक यह रहा ठीक है तो यह पांच टाइम्स मुझे दिख गए एट एक दो तीन चार और यह पांच तो यह पाइफ टाइम्स मैंने यहां पर बना लिए ज ठीक है ताकर थोड़ा सा दिखता रहा है आप लोगों को यहां पर मैंने कुछ इस तरीके से लिख लिए है अब इसी तरीके से काफी दूसी चीदें भी पूरी कर लेता हूं दंपर इसके बाद हम स्टार्ट लेंगे पहला कुशन अपना मेंस के पार्ट ए हम इसको प्रकर के आपके सामने दिखा दूँगा तब यहां पर सेवंटी नाइन को देखना एक रही ठीक है सेवंटीन और दूसरी टर्म प्र सेवंटीन नाइन ठर्ट टम फोर्ट तर्म फिफ्ट गोगो शिक्स्त सेवंट टम ठीक है आगे भी दख लेड़ें तो 79 की 97 टर्म से नाइन कांग सैनने मत टैम लिख दिंगे नाइन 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 फोर टैम्स यह हो गया अब फाइंड जल्दी से कर लेंगे हम 8 वाली sequence 8 से पहले चाहे 9 भी हम कर सकते है तो अगर 9 की sequence को पहले देखते हैं तो या 80 की sequence को भी चलते है 80 तो 80 को ही हम find करते है 2 times ठीक है 2 times 80, 3 times 80 4 times 80 और बस आपके पास नहीं है तो 4 times आपके पास 0 आगया तो 80 में 1, 2, 3, 4 4 दिरों आपने लिख दी 80 वाले लाइन में और आगे क्या कह रहा है वो आगे वो कह रहा है 81 आप धूंडो तो 81 में यहाँ पर find किया तो means के आप देखें आपके पास एक लाइन पूरी खतम हो जाएगी तो आप चाहें तो यहाँ पर अपने असानी के लिए एक लाइन लगा देना बात में ठीक है ताकि आपको पता एक लेगा कि यहाँ पर यह लाइन एंड हो चुकी है तो 81 मैं वर्टी के लिए अगर चेक करूं तो यहाँ पर वर्टी के लिए खतम हो गया है 81 81 तीन टीन टाइम्स त्री टाइम्स हो चुका है और 81 1 2 ठीक है यह 2 अच्छा यह 3 हो गया है और 1 हमने कहां कैंसल किया था 3 एन यह 4 81 तो 81 टाइम्स हो चुका है तो मैं यहाँ पर लिखूंगा simple 1 1 1 1 अब बारी है 82 की तो 82 को find कर लेते है 82 वार्टी कर लिए अगर मैं देखूं 82 एक मर्तबा हो गया यह 82 दो मर्तबा सकिंड टाइम्स थर्ड टाइम्स तो टू मेरे पास है थ्री टाइम्स टू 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 ठीक है थ्री टाइम्स मैंने लिख लिया इसी तरीके से 83 का लाइन करना है तो 83 वार्टी पूरी हो गई और मैंने यहां पर एक लाइन लगा दिया तो इसका मतलब है खतम हो गया ठीक है तो एक पार्ट यह हो चुका है तो वन 83 83 और सेकिंड टाइम्स ठीक है और यहां पर और एटी टू कितने टाइम्स है टू टाइम्स तो मैं यहां पर त्री और यह त्री लिख लूँगा तो और काम असान हो गया ठीक है अब क्या करना है अब आपको फांड करना है 2004 आपको स таких करना है तो एक मर्थबा 2 मर्तबा हो गई है 2 ऑर स्टी टैम्स ऑ समय टी q2 पार पर 4 ताय में यहां पर और 4 टैम्स तो मैं यहांपर निख रहा हूँ 4 4 4 & 4 ठीक है यहां पर मैंने शो कर दिया है अब बारी है 85 की 85 find कर लेते हैं 85 85 1 हो गया है एक मुर्तबा हो चुका है और 85 नहीं है तो मैं 85 पर यहां पर लिख लेता हूं 1 ता कि मुझे याद रहे है अब निकाल देते हैं 86 86 खतम हो गई और मैंने इस लाइन को भी इस तरीके स पर यहां पर यहां पर और यहां पर दिख रहा हूं 5 एक टाइम था और 6 मेरे पास 3 ताइम से तो मैंने यहां पर इस तरीके से 6 को लिख लिए ठीक है अब आदी है 87 की तो आप 87 को find out कर लेते हैं 87 तो यह लान खतम हो चुकी है 87 तो यहां पर यह देखें कि आपके पास यहां पर सिर्फ 91 बचा है ठीक है इस लाइन में और यह लाइन बिल्कुल खतम हो चुकी है यहां पर 74 हो चुगा था 74 हमने किसने टाइम दिखा हुआ है फूर टाइम्स ठीके टू टाइम्स 74 यह रहा दो मरतबह ठीक है 74 हमने थ्री टाइम दिखना था हमने टू टाइम दिखा हुआ है तो इसका मतलब यहां क्या था कि मैंने क्रॉस नहीं नगाया ठीक से तो 74 देखें मुझे इस तरीके से एक और मिल गया तो हम यहां पर क्या सब्सक्राइब तो 87 ढूंडिंगे दुबारा 89 ठीक है वन टाइम हो गए 89 भी एक मरतब है तो आपने सिंपल यहां पर नाइन लिख लेना है यह खतम हो गया अब नाइन की सिक्वेंस है अब नाइन की सिक्वेंस को किस तरीके से करना है 90 90 आप फाइंड किया और आपने यहां पर इस लाइन को भी एरो दे दिया ताकि भी खतम हो गई है ठीक है 90 पूरा हो गया पर 90 को आप को ढूंड़ना है 90 तो सेकंड सेकंड हो गया यह एंड नाइन यहां पर मुझे टू टाइम दिखे तो मैं यहां पर टू जीरो लगा ठीक है अब बार है 91 की तो 91 को अगर फाइंड करेंगे तो एक 91 यहां हो गया तो यह लाइन अप पुरी खतम हो गई है ठीक है 91 अब यहां पर 64 भी बचा हुआ है ठीक है इसका मतब 64 कितने टाइम से 64 को भी मैंने लिखा नहीं है तो मैं पहले कट लगाता हूं और यहां पर एक 4 और लिख देता हूं तो जो मिसिंग टाम्स है वो मुझे इस सरी कैसे मिल जाएंगी ठीक है तो टू टाइमस फोर्ट है यहां पर अब हम क्या ढून रहे थे हैं यहां पर 91 तो 91 एक मरतबा हो चुका है और 91 यहां पर और नहीं है तो सिंपल 91 मैं यहां पर लिख जड़ीस चrane जलीसे यह बढर चुक्या यह ब्तृ चूकियर और यह छह फतम हो गई है इसी तरीके से आपके पद त fotos यहां पर लिखूंगा six eight कितने टाइम्स है अब यहां पर इसी जिए जल्दी जल्दी कर लूँगा तो 98 है two times तो eight eight और 99 है one time सुमें यहां पर कट किया तो 99 कितने टाइम्स है one time तो यहां तक मैंने अपना काम कर लिया अब मुझे है इसकी काउंटिंग करनी है काउंटिंग किस तरी कैसे करेंगे अब वो समझते हैं सबसे पहले आपके काउंट करने है टूटल नंबर्स one two three four five six seven eight nine ten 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 आपके पार रॉज है कॉलम कितना है one two three four five six तो ten इंटू six which is 60 मतब कि 60 आपके पाद बीशन होनी चाहिए अब हम फाइंड करेंगे इसके इसको काउंट करेंगे one two three four five six seven मैं यहां पर लिख लेता हूं seven one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen 16 17 18 19 20 21 22 23 24 तो यह 24 है one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen 17 18 19 20 21 22 22 है फिर one two three four five six seven यह कितनी है seven इसको एड़ कर ले तो अपना अंसर seven प्लस 24 प्लस 22 प्लस seven तो आप यहां पर देख रहे हैं कि आपके पर observation कितनी शो हो रही है 60 तो इसका मतब क्या है कि देखे हमने इस टीम इन लीफ मैंटर किस तरीके से हमने लिख़ा है तो इस तरीके से आपका पार्ट एजो है वो हो चुका है complete और जिस तरीके से मैंने आपको कहा है करना है तो बिल्कुल इस तरह फॉल्व करेंगे तो यहां पर कम थी तो मैंने वहाँ पर भी फॉर्ण से जाके लिख दिया अब पार बीक अंदर है में का फ्रिक्वेंसी टेबल फॉर्ट डेटा विदा मैक्जिमम बाउंड ऑफ अब हाई उपाइब करने है थीक है यहां से लेकर यहां तक लाइन दिखी हुई है विद्धी मैक्जिमम से लेकर अब यहां पने जो पाथ है अपने पात को ना पहुंच सको कि आपको थोड़ा सा तन्फियूज करने के लिए जब कि यहां पर ये है कि आपको पता है कि जब रिलेटियव का रजाथा है तो रिलेटिज की अदर ही हम बात करते हैं तो वहां पर जो भी होता है परकिव का करते बात करना है नहीं हो सकती आपको है तो क्या करेंग birth उसके लिए हम यहां पर हमारे पास आमरे तिक दो है कि एक मैचिवम्ग चीज़ के उपर हम कर सके bleibt इसको और यूटिलाइज कर लेते हैं तो बस इसको स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर मैंने सिंपल अभी एक्स अब्जर्वेशन से लिए मैंने ठीक है अब्जर्वेशन के बाद अच्छे काम और करना था मैं यहां पर फिर दन फ्रिक्वेंसी क्लास पहले यहां पर बनेगा क्लास इंट्रुविल बन जाएगा फिर लाद बांडरी बनेगी देन यहां पर रिएक्टि क्या है कि एंगल को ठीक कर लेते हैं अब करना क्या है सबसे पहले तो हमें इसको एक अपने पास टेबल बनाना है क्योंकि पार्ट बी में उसने क्या कहा है हमें पार्ट बी में उसने कहा है कि में का फ्रिक्वेंसी टेबल फॉर देटा कि आपको सिंपल एक टेबल बनाना ह ठीक है और with maximum bound और यहां पर number of classes आपको निकाल के बताने हैं तो जो यहां में स्पेश पर करवा रहा हूं यह पार भी है ठीक है पार भी अब वो किस तरीके से हैं मैं यहां पर एक लाइन ड्रो ही कर देता हूं और सिंपल मैंने x लिख दिया और यहां पर frequency का f डाल दिया मैंन कि आप बोलें कि अब मुझे दुबारा देख युष्ण करना है तो यह मुस्किल होगा सिंपल सा यह है क्यों कि लिए फकर देंदर क करना है इंदर एंको यहां पर देखना चाएं पहली वैल्यू है 60 यह कितने टाइम यहां पर आपको टू टाइम दिख रहे हैं तो आपने यहां पर सिंपल टू टाइम लिख दिया ठीक है इसी तरह 66 मैंने यहां पर लिख दिया यहां पर जल्दी-जल्दी कर रहा हूं ताके कितना टाइम दियां तो दो मरता भाए तो टू थिख दिया यहां पर आपने यहां यहां पर यहां pr super तो फाइफ टाइम से तो देखें कितनी असानी से आपने अपना फ्रिक्वेंसी टेबल बना लिए इतना सारा बसा क्योंकि आपने टाइम इसके अंदर दिया है तो काफी चीज़ें असान हो जाती है अब यह करने के बाद फिर सेवेंटी नाइन तो वन टू थ्री तो तो जाती है नैंगीन दो चीज़ें परिक्राम पर लिए घ्र की बारी हो जाती नाथन की हो जाती छारई दीरू है तो टा र्लेत तो प सेवेंटी तो है three amin फिर E 60 है एबद मिगें ने की नावन थावन थावन थावरत यह काम ने किया स infinis कि पास आएंगे तो सिंपल क्या करना है आपको नाइंती necessarily ऑन टाइम था फृक्त बियुक्त हैंद्द उन तो आप उने पक्या ह espero कर दो एक रहाए अब आपने यहां पर पार्ट को complete कर लिया थोड़ान रह गया तो यहां रहे गया है रहा है मैं आप निकाल के बतायें के classes कैसे निकलेंगी ठीक है तो इस ट्रेंज रूल के मताबिक आपको सबसे पहले तो निकालनी है कि classes कितनी बनेंगी तो सिंपल तो आपने फॉर्मला याद रखना है classes के लिए टू की power m ठीक है अब आपके frequency कितनी थी कि टू की power 6 होता है 64 जो कि आप calculator में देख सकते हैं दुबारा तो यहां पर टू की power 6 अब ठीक है विची इक्वल स्टू 64 तो 64 बड़ा है 60 से तो इसका मतलब के एम रिप्रेजेंट दा क्लासेथिए तो यहां पर एăm बतारा रहा है कि छे क्लासे बनेगी अब आपको निकालना है यहां पर रेंज तो रेंज मैंमे बह embargo गतारव सब्सक्राइव क्या क्या आएगा 99 ने यहां से भी देख सकते हैं और यहां पर लिए 9 नाइन देलिस दो 99-60 यहां पर आएगा 99-60 तो आ पने यहां पर रेंग भी निकाल दी ऐ थीगiko अब क्या करना है आपको मैं अब क्या करना है आपको अब सिंपल आपको इसका साइज ही करना है तो साईज को हम इससे भी डिनोट करते हैं ठीक है तो वो किस तरीक से निकलेगा आपको रेंज को मैं पहले फॉर्म लेतूं रेंज अपॉन से अगर आप डिवाइड करवा देंगे तो आपके पास साइज निकल आएगा तो साइज यह बताएगा कि हमने कितने स्टेप साइज बाद काम करना है में इसको राउंड ओफ करके ठीक है तो मेरे पार रेंज क्या हाइड क्या गई है हाइड मीन के साइज तो आगया है सेवि यह पार्ट क्लास इंटर्वाइड फ्रिक्वेंसी और क्लास बांडरी यह मैं आपको अभी करवा रहा हूं किकि अभी हमने ग्रुप डेटा स्टार्ट नहीं किया है तो हम इसको कुछ दिन बाद इसको भी स्टार्ट लेंगे ताके वह आप लोगों को भी समझ में आ सके त पार्ट कंश्य C हिस्टोग्राम फोर दीस त्यटा अब यह बनेगा अब यह कब बनेगा जब आप के पास इन और इंटर्वर्ad किसतरा थे अब आपको यहां से देटा देखना है सबसे lowest value क्या है यहाँ पर 60 सबसे पहले आपने लिख दिया 60 ठीक है 60 के बार आपको क्या करना है इसके अंदर h की value क्या है आपके पास 7 7 add कर दें इसके अंदर ठीक है अगर इसके अंदर आप 7 add कर दिंगे क्या बनेगा तो यह बन जाएगा 67 ठीक है 67 हो गया यह अब बलके यहाँ पर हमें एक mistake करें आपने सबसे पहले अच्छा यह आपके पास किलाएगी आपके पास करें लिस्ट लास इंटरवल और यह अपर इंटरवल यूसी आई ठीक है तो यूसी यह इस तरी कैसे नहीं निकालना सबसे पहले हमने जो minimum value लिखी करेंगे तो यहाँ पर आएगा 67 वह हम यहाँ नहीं लिखेंगे ठीक है तो इसको अभी मैं कैंसिल कर देता हूं यहाँ पर समझने के लिए सबस्क्राइब 67 के अंदर दुबारा हम 7 प्लस करेंगे तो 67 प्लस 7 74 यहाँ पर मैं लिखूंगा 74 प्लस 7 81 81 के अंदर फिर 88 हो गया है मेरे पास 88 के बाद फिर हो गया है 95 क्योंकि वैल्यू में नाइंटी नाइन तक थी तो 95 पर लाके मैंने इसको स्टॉप कर गया है अब इसको किस तरह लिखना है 67 था इससे कम क्या होता है 66 तो इसको 66 मैंने यहाँ पर बना दिया 66 हो गया अब आप चाहें तो इसके अंदर भी 7 एड कर दें और अपना अंसर लेखते वे चले जाएं या आप चाहें तो यह भी कर सकते हैं कि 74 74 से पहले क्या आता है 73 ठीक है इस तरीके से भी कर सकते हैं आपको यह नहीं समझा रहा तो सिंपल 66 कि आपने प्लस 7 73 प्लस 7 80 आ गया है तो यह आ गया है 80 80 के बाद फिर मैंने ना गया मेरे पास ग्लाइस इंटर्वेल अब क्या करना है मुझे आप यहां पर देखना है कहां से कहां तक स्टार्ट हो रहा है अब आपको यह पर 67 की 67 से लेकर 73 तक 67 से लेकर यहां से लेकर 73 तक तो मैंने यहां तक टिक लगा लिए काउंट करते पर चले 1 प्लस 23 टू प्लस यह 5 होगा और यह 6 होगा तो यह दुबारा यहां पर 6 आ गया मेरे पास 74 से लेकर 80 तक 74 से लेकर 80 यह रहा है तो 3 प्लस 3 6 17 7 प्लस 5 12 12 प्लस 7 19 19 प्लस 4 23 23 आपके पास अब यहां पर फ्रिक्वेंसी आ गई है ठीक है अब 81 से लेकर 87 तक 81 से लेकर 87 तो 87 नहीं है क्योंकि यह 89 है तो हम इसको 86 सके रखेंगे 4 प्लस 37 7 प्लस 29 9 प्लस 4 13 13 प्लस 14 14 एं 14 प्लस 3 17 तो आपने यहां पर 17 लिख दिया अगली वैलिव है अगली वैलियू भी मेरे पास 4 तो 1 प्लस 2 3 2 प्लस 14 तो मेरे पास यहां पर इस तरीके से बन गया अब तरीक से बनेगी अब आपको देखना है क्लास बांडरी को बनाने का तरीका सिंपल यह है आप लिस्ट इंटर्विल में से कम पॉइंट फाइफ कम करेंगे और इस इंटर्विल के अंदर आप पॉइंट बढ़ा दिए अपर क्लास इंटर्विल के अंदर कैसे 59.5 से लेकर 66.5 अब मैं इसी लिखते वें चले जाओंगा 73.5 मैं यहां पर पहले 0.5 बढ़ा रहा हूं ठीक है तो यहां पर क्या हो जाएगा 80.5 एंट 87.5 94.5 एंट 101.5 यह मैंने काम कर लिया डैश भी लगाती है ठीक है अब आपको क्या करना है जो वैल्यू यहां पर आई भी है आपने है बस वह लिख देनी है 66.5 73.5 एंड 80.5 87.5 एंड 94.5 तो आपनी यह काम कर लिया अब रिलेटिव फ्रिक्वेंसी किस तरह निकलती है उसका मैं फॉर्मॉला यहां पर बता रहा हूं अच्छा आप इसको सम करेंगे सम फ्रिक्वेंसी कितनी आएगी वह आएगी 60 आप चाह 860 23 174 प्लस 4 अंتर आ गया है 60 दिख रहा है आप लोगों को 60 आंतर आएगी 10 मैं फेर निका Judah रहा हूं तू क्या होता है पर रहाए बाकिम नहीं नहीं निकाला हूं मैं आपको एक निकाल के बता रहा हूं बागी फिर मैं नहीं निकाल रहा हूं फिर जब हम गुरूप करेंगे तो उसके अंदर आपको और अच्छे ते डिटेल में बताऊंगा तो क्या करना है आपको सिंपल कि आर एफ है तो फ्रिक्वेंसी सिक्स अपन 60 मल्टिप्लाइबाई 100 तो 10 आगया मेरे पास यह तैन यहाँ पर वैल्यू सेम है तो यहाँ पर भी 10 आ जाएगा तर अगली ऐल्यू क्या है 23 तो 20 23 डिवाईडिद बाई 60 मल्टिप्लाइबाई 100 तो 38.3 38.3 यह परसंटेज में आगया आपके पास ठीक है कि रिलेटिफ का मतला भी परसंटेज होता है तब यहां पर भी क्या करना है आपको 17 डिवाइड बाइड बाइड साथ मल्टिप्लाइबाइब सो तो 28.3 आ गई है यह 28.3 एंड 4 के लिए भी निकाल देते हैं सेम आएगी डिवाइड बाइड सिक्स्टी मल्टिप्लाइबाइब हंड्रेड तो 6.66 आ गया यह 6.66 अगर आप इसको प्लस करेंगे तो आपके पास अप्रॉक्सिमेटली हंड्रेड परसंटेज आ देगी क्योंकि हमने सारे सारे परसंट 38.3 प्लस 28.3 प्लस 6.66 प्लस 6.66 तो आंसर आगे 99.92 अब यह क्यों आया है क्योंकि पॉइंट के अंदर वैलू सी इसलिए यह एप्रॉक्सिमेटली हंड्रेड के को लिया जाता है ठीक है यहां पर हमने काम कर लिया अब जल्दी से क्युमिलेटिव फ्रिक्वेंसी निकालत सबसे कम आपको लिखना है तो मैं अगर यहां पर लिखूंगा 59.5 तो मैं यहां पर एक मरतबा डॉल दूंगा ताकि आप लोग इससे कॉपी कर सके ठीक है क्योंकि इससे कम तो कोई वैल्यू है नहीं फ्रिक्वेंसी की तो वह 0 है अब क्या करना है यहां पर सिंपल आपको करना यह है जब लेस देन अब आप यहां पर क्या लिखेंगे लेस देन 66.5 विच इस इक्वल्स टू 0 प्लस 6 ठीक है 0 प्लस 6 कितना होता है हम पुरानी वाली को न्यू वाली फ्रिक्वेंसी के अंदर एड करते चले जाएंगे 6 आ गई है ठीक है फिर यह आपके पास अगली बाउंडरी क्या है आपने फिर 73 वाली बाउंडरी लेनी है 73.5 पर क्या है आपके पास तो 6 यह रहा 6 प्लस 6 विच इस 12 फिर यह आपके पास आ गई है देन फिर आपको 80.5 दुबारा से यह वाली बाउंडरी लेनी है और यह किसके बराबर 12 प्लस 23 तो विच इस एक वालस टू यह बनेगा 25 अनिट 35 ठीक है 35 प्लस 17 तो 45 एंड 52 आई तो इसको चेक कर लेगे 35 प्लस 17 52 तो यहां पर आ गया है 52 और यहां पर लिखेंगे 87.5 और लेस देन इंके साथ साथ चलता रहेगा ठीक है जगा कम है तो इसलिए मैंने यहां पर लिख दिया है अब क्या करेंगे 52 के अंदर 4 एट करेंगे तो क्या बन जाएगा 56 56 के अंद 94.5 याद रखें कि पहले मैं यह लिखना है देन आपको सारी के सारी जो अपर बाउंडरी आपको यहां पर मेंचन करने क्यूमिलेटिव के अंदर ठीक है तो हमने यह काम कर लिया मोर्दन टाइप ऐसा करतें कि अभी स्किप करतें जब हम इसको डिटेल में पढ़ींगे ग करेंगे या अभी हम ऐसा करते हैं कि सी पार्ट कर लेते हैं ताके एक कोश्चन जो तीन पार्ट से वह कंप्लीट हो जाए तो मैं यहां पर पेज को फूल्ड कर लेता हूं सिंपल जब मुझे उसने कहा है कि हिस्टोग्राम आपको बनाना है तो पार्ट सी के लिए हम काम कर रहे थे इस्टोग्राम के लिए आपने लगा लिए ठीक है थे निदर आपने कहां से करना है या तौक द्बात स democrats जो पर आपने लिए 60.5 मैं झीज लिए 60.5 फिर देन हे 73.5 73.5 एंद देन 80.5 ठीक है 80.5 एंद देन 87.5 87.5 फिर 94.5 एंद 101.5 मैंने यहां पर इसको इस तरीके से रख दिया है ठीक है अब डॉक इस तरीके से करना है आपके पास प्रिक्वेंसी आ गई है तो बस आपने बस इसकी आपने वैल्यू देख लिए अब आपको जाना अपने फ्रिक्वेंसी के ओपर फ्रिक्वेंसी का है है आपके पास तोटल फ्रिक्वेंसी आपको एक्वेंसी पर जाने अब आपने देखना है कि यहां से यहां तक कि कितनी सी फ्रिक्वेंसी 59 ते लेकर 66.5 तक 59 ते लेकर 60.5 सक कितनी फ्रिक्वेंसी 6 तो मैं यहां पर let's suppose कि मैं शो कर देता हूं कि यह मेरी 6 है पॉंट फिर यह ऐसा करते हैं कि यह मेरा पॉंट फूर है देन एट देन ट्वैल्फ फिर यह मैं कहां तक है 23 तक है ठीक है तो शिक्स्टीन 20 and this one is 24 तो आपने देखा कि 69.5 से लेकर 60 तक कहां तक जा लिए boundary 6 तक तो आपने देखा कि 6 आपका कहा होगा यहां पर होगा तो यहां से मैं शुरू करूंगा जहां से मैंने इसको रखा और आपने एक लाइन इस तरीके से लगा दी ठीक है फिर है आपके पास 60.5 से लेकर 73.5 66.5 से लेकर 73.5 आपके पास इतनी 6 है तो आपने दुबारा इसी लाइन को आगे continue की और यहां पर आके रूप दिया फिर है आपके पास 23 73.5 से 80.5 से लेकर 80.5 तक तो वह कितनी ही 23 तो 23 मेरी almost यहां पर आएगी तो इसको मुझे मार्क करना है तो मैंने यहा करूँगा यहां से भी एक स्रेट लाइन ड्रॉप करते हैं और यह आपने एक लाइन ड्रॉप कर दिये इसके बाद क्या है इसके बाद अगली वैली हो 17 तो 17 मेरा कहीं आएगा यहां पर तो मैं इसको यहां ड्रॉप कर दूँगा यह 17 मैंने ड्रॉप करते है तो फोर मेरा यहां पर आ रहा था तो दोनों तरह बेले फोर थी तो मैंने यहां ली दिया आप इसको मेंचन कर दें कि आपका 6 है यह 6 है दिस वन इस 23 दिस वन इस 17 और फोर तो इस तरह आपका पार्ट सी जो है वह इस्टोग्राम कंप्लीट हो तो सिंपल सा जवाब यह है कि हमने इस डेटा को क्या बना लिया है डिस के रीट से बना लिया है कैसे बना लिए कि आप देखें 59.5 से शुरू हुआ सब्सक्राइब तो अब आज की वीडियो यहीं तक सकते हैं और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम पार दी और जो रिमेनिंग पार से इसको हम सॉल्व करते हैं थैंक्यू